हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म BankersFunda में। दोस्तों आज के इस वीडियो में काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट रहने वाला है, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है। तो गाइस ये सेशन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, सेशन में लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर दोस्तों आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें, ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोज़ की जो नोटिफिकेशन है उनकी अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि एक अच्छी गुड न्यूज़ क्या है कि जो रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं वी के यादव साहब, तो गाइस उन्होंने कल शनिवार को ये बताया है कि 12 सितंबर से 80 जो नई ट्रेनें हैं वो चलाई जाएंगी और इनके लिए जो आरक्षण है वो 10 सितंबर से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। और गाइस साथ ही साथ ये जो ट्रेनें हैं वो पहले से ही जो चल रही 230 ट्रेनों के दोस्तों अलावा है। तो गाइस ये एक अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पर देखने को मिली है कल। तो गाइस आपकी जो आरआरबी के लिए ट्रांसपोर्टेशन की जो प्रॉब्लम आ रही थी तो गाइस वो यहाँ पर अब सॉल्व हो गई है। और अगर दोस्तों मैं बात करूं एडमिट कार्ड के बारे में, तो गाइस एडमिट कार्ड के लिए आपको 2 से 3 दिन वेट करना पड़ेगा। अब दोस्तों आपने इतने दिन वेट कर लिया तो गाइस 2 से 3 दिन वेट और कर लीजिए, आपको साफ-साफ क्लियर हो जाएगा कि जो आपके एडमिट कार्ड है वो कब तक रिलीज होंगे, ठीक है। अब अगर दोस्तों मैं बात करूं IBPS RRB के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन की, तो गाइस 12 या 13 को दोस्तों मुझे नहीं लगता कि आपके एग्जामिनेशन कंडक्ट होने हैं, क्योंकि दोस्तों आज 6 तारीख हो चुकी है और फिलहाल दोस्तों 12 तारीख तक दोस्तों आपका ट्रांसपोर्टेशन का भी प्रॉब्लम बना रहेगा। 12 तारीख के बाद से दोस्तों ये ट्रांसपोर्टेशन का प्रॉब्लम आपका सॉल्व होगा। तो गाइस मुझे नहीं लगता कि आपके जो एग्जामिनेशन है 12 या फिर 13 को कंडक्ट होंगे। तो गाइस आपको क्या लगता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और साथ ही साथ दोस्तों मेरे हिसाब से अगर मैं बताऊं तो गाइस 19 तारीख से आपके एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो आपको दोस्तों प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखना है, कम नहीं करना है बिल्कुल भी, क्योंकि दोस्तों बहुत कम दिन बचे हुए हैं और साथ ही साथ जो आपका एग्जामिनेशन है वो मोस्टली एक्सपेक्टेड 19 सितंबर से कंडक्ट हो जाएगा, ठीक है। और गाइज़ यहाँ पर अब बहुत कम दिन बचे हुए हैं, आज 6 तारीख हो चुकी है और मान करके चलिए कि आपका 19 तारीख से एग्जामिनेशन है। तो गाइज़ अब बहुत कम दिन बचे हुए हैं, 10 से 12 दिन आप एटलीस्ट मान करके चलिए 10 से 12 दिन बचे हुए हैं। तो गाइज़ आपने अगर लास्ट 15 डेज़ की स्ट्रेटजी वाला वीडियो नहीं देखा है तो गाइज़ आप आई बटन पे क्लिक करके एक बार स्ट्रेटजी वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल वीडियो दोस्तों। उसमें दोस्तों रीजनिंग और मैथमेटिक्स के लिए दोस्तों डिटेल डिस्कशन कर रखा है, तो गाइज़ एक बार वीडियो को वॉच ज़रूर कीजिएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, अगर मैं मॉक टेस्ट की बात करूँ तो गाइज़ मैं सजेस्ट करूँगा आपको अड्डा 247 और ग्रेड अप के मॉक टेस्ट, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चंस के लेवल है थोड़े मॉडरेट रहेंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हो तो गाइज़ आप एग्जामिनेशन में कहीं नहीं अटकोगे और वहाँ पर दोस्तों आपको स्पीड मेंटेन करके रखनी पड़ेगी। तो गाइज़ आप ये जो मॉक टेस्ट मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ तो गाइज़ ये मॉक टेस्ट आप लगा सकते हैं, ठीक है।
अब अगर दोस्तों करंट अफेयर्स की बात की जाए, दोस्तों करंट अफेयर्स की बात मैं हर हर बार अपने वीडियो में करता हूं, क्योंकि दोस्तों करंट अफेयर्स का जो वेटेज है वो काफ़ी रहता है आपके मेंस एग्जामिनेशन के लिए। तो गाइज़ अगर आप करंट अफेयर्स डेली पढ़ते हैं तो गाइज़ बहुत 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 ये पॉजिटिव आपके लिए साबित होने वाला है मेंस एग्जामिनेशन के लिए। क्योंकि दोस्तों जब आप प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन दे करके आओगे और मेंस की प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो गाइस आपको बहुत सारे सब्जेक्ट कवर करने पड़ेंगे, जैसे कि रीजनिंग और मैथ। तो मैथ में तो आपको हाई लेवल के क्वेश्चंस करने पड़ेंगे और साथ ही साथ आपका हिंदी या फिर इंग्लिश हो गया और जो कंप्यूटर है वो कंपलसरी है, और साथ ही साथ आपको करंट अफेयर्स भी पढ़ना होगा लास्ट सिक्स मंथ का। तो गाइज़ इस हिसाब से अगर देखा जाए तो गाइज़ फ़िलहाल आप डेली करंट अफेयर्स पढ़िएगा दोस्तों, कुछ टाइम नहीं लगता है, तीस मिनट से दोस्तों एक आवर एक घंटा आप यहाँ पर दे सकते हैं करंट अफेयर्स को। ठीक है दोस्तों, मेरे हिसाब से आप फ़िलहाल डेली करंट अफेयर्स पढ़िएगा। दोस्तों ये रहा ओवरऑल सेशन। अगर दोस्तों सेशन अच्छा लगा हो तो सेशन को लाइक करें और साथ ही साथ दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस सेशन को। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, have a nice day.